तो हम बात करते हैं आज सिंह राशि के जातकों की कि आने वाला दिसंबर का महीना उनके लिए कैसे रहने वाला है। अगर हम देखें तो कुल मिला के ये महीना पहले से काफ़ी बेहतर रहने वाला है। परिवार का सहयोग बनेगा, आपस में सुख शांति रहेगी। हरे कृष्णा, मैं आचार्य पूजा आपका Vedic Astro Kendra में स्वागत करती हूँ। हम बात कर रहे थे सिंह राशि के जातकों की कि आने वाला दिसंबर का महीना उनके लिए कैसे रहने वाला है। कुछ ग्रह गोचर की स्थिति को पहले जान लेते हैं। लग्नेश आपके चतुर्थ भाव यानी सुख के स्थान पर बैठे हैं, बुध और शुक्र के साथ युति बनाकर। शनि आपके षष्ठम भाव में बैठे हैं और बृहस्पति आपके अष्टम भाव में अपनी ही राशि में बैठे हैं। मंगल दशम भाव में बैठ के वक्री होके आपके कार्य को थोड़ा सा तनावपूर्ण कर रहे हैं। तो ये थी ग्रह गोचर की स्थिति और इसी के आधार पर हम आपको बताएंगे कि आने वाला दिसंबर आपके लिए हर क्षेत्र में, जैसे आपके स्वास्थ्य हो गया, व्यापार हो गया, नौकरी हो गया, आपका आर्थिक क्षेत्र हो गया, शिक्षा, प्रेम संबंध या विवाह के क्षेत्र में कैसे रहने वाला है। जैसे मैंने बताया कि ये महीना आपका पिछले महीने से काफ़ी बेहतर रहने वाला है। आपका पारिवारिक सहयोग बनेगा, सुख शांति रहेगी, आपके परिवार में अच्छा तालमेल बनेगा, आर्थिक क्षेत्र भी मजबूत होगा। अब हम इसको विस्तार से जानेंगे कि ये सब विभिन्न क्षेत्रों में कैसे रहने वाला है। तो शुरुआत करते हैं स्वास्थ्य से। स्वास्थ्य के लिए अगर हम देखें तो आने वाला दिसंबर आपके लिए कुल मिला के काफ़ी सही रहने वाला है। हालांकि आपके जो लग्नेश सूर्य चतुर्थ भाव में बैठ के आपको पूरा सहयोग कर रहे हैं, पूरा सपोर्ट कर रहे हैं, आपका पूरा ध्यान रख रहे हैं, लेकिन फिर भी एक छोटी सी समस्या हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। जैसे शनि आपके षष्ठम भाव में बैठे हैं, तो शनि का षष्ठम भाव में बैठना तो ये बात दर्शाता है कि आपको कुछ समस्याएँ हैं जो काफ़ी लंबे समय से चली आ रही हैं, वो अटकी हुई हैं, तो स्वास्थ्य के प्रति आपकी चिंता लाजमी है। इसके अलावा आप इसके ऊपर खर्चा अच्छा खासा भी कर रहे हैं, तो इसकी वजह से आपकी जो स्थिति है थोड़ी तनावपूर्ण रह सकती है। लेकिन अगर आप अपनी दिनचर्या को अच्छी रखेंगे, अपना योग व्यायाम को अपने लाइफ में ऐड करेंगे, उसको शामिल करेंगे, तो आप देखेंगे कि आप ये छोटी-मोटी समस्याओं से भी बाहर आ जाएंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, सुबह की सैर आप अपनी चाहे तो कर सकते हैं, आप योगा कर सकते हैं और आप ध्यान साधना भी कर सकते हैं, इससे आपकी मान-, मानसिक शांति बनेगी। तो ये छोटी-मोटी समस्याएं जो हैं वो ऐसी दूर हो जाएंगी। उसके अलावा जो सबसे बड़ी चीज़ है आपका खान-पान। अगर आपका खान-पान दुरुस्त है और सही है तो मुझे नहीं लगता कि ये छोटी-मोटी जो, अ, शनि है, जैसे कोई भी है, अगर कुछ बाधा भी डालेंगे तो आपको ज़्यादा गंभीरता से इसको लेने की ज़रूरत पड़ेगी। फिर भी आप अपनी सेहत का अच्छे से ख्याल रखें, हो सके तो व्यायाम करें और सुबह की सैर करें, तो ये आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अच्छा होगा। और अब हम बात करेंगे आपके कार्यक्षेत्र और व्यवसाय की। कार्यक्षेत्र की बात करें तो हम आपको बताना चाहेंगे कि दशम स्थान में वक्री मंगल बैठे हैं, थोड़ा सा आपको डिस्टर्ब तो ज़रूर कर रहे हैं, थोड़ा सा तनाव भी दे रहे हैं और चिड़चिड़ापन और फ्रस्ट्रेशन तो है ही। लेकिन अगर आप इससे बचकर निकलेंगे तो अपने कार्यक्षेत्र को आप अच्छे से बना पाएंगे, लाइक अपने कार्यक्षेत्र को, उसका जो माहौल है आप उसको सुखद बना पाएंगे और इसी आधार पर आपको सफलता भी मिल पाएगी।
हालांकि कुछ लाभ आपको दे रहे हैं, लेकिन फिर भी स्थिति थोड़ी तनावपूर्ण रह सकती है दिसंबर में। आप इसे हो सके तो नज़रअंदाज करें तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा। दूसरी बात, आपके अधिकारी अगर आपको कुछ काम सौंपते हैं या आपको कुछ उस वजह से फ्रस्ट्रेशन होता है, उसको अवॉइड करें। आप उस पर ध्यान न दें, सिर्फ अपने कार्य पर ध्यान दें। अपनी अगर आपको सफलता चाहिए तो आप अपने आप को सकारात्मक रखें, ये आपके लिए बहुत अच्छा होगा। इसके अलावा हम देख सकते हैं जो कुछ लोग वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं उनको करना पड़ रहा है किसी कारणवश, ये अस्थायी है, इसे ज़्यादा सोचे ना, ये बहुत जल्दी आपको इससे छुटकारा मिल जाएगा, लेकिन ये परमानेंट नहीं है। शनि महाराज छठे भाव में बैठ के काफ़ी मेहनत और भाग दौड़ तो आपको करवा ही रहे हैं, क्योंकि शनि इसी के लिए जाने जाते हैं कि आप मेहनत करें तभी आपको उसका फल मिलेगा, और मेहनत का फल हमेशा मीठा होता है। तो इस बात का आप ध्यान रखें कि कोई भी कार्य अपनी चिंता, अपने तनाव से या अपनी फ्रस्ट्रेशन से उसे ख़राब ना करें, उस चीज़ को पॉजिटिवली लें और सकारात्मक सोचेंगे तभी आपके साथ सब कुछ अच्छा होगा। कुल मिला के दिसंबर आपके लिए सही रहने वाला है। अचानक लाभ भी हो सकता है। इसके अलावा व्यापारी वर्ग का देखें तो हम देख रहे हैं कि जो सप्तेश है आपका शनि है वो षष्ठम भाव में बैठा है, छठे भाव में बैठा है, थोड़ी दिक्कत दे रहा है। मेरे ख्याल से काफ़ी टाइम से आपको ये दिक्कत हो रही है, तो ये दिक्कत आपकी ज़्यादा लंबी नहीं चलने वाली। बहुत जल्दी ही 2023 जनवरी में जब शनि राशि परिवर्तन करेंगे तो आपको काफ़ी राहत देखने को मिलेगा। लेकिन तब तक आप इस बात को संभाल के रखिए कि आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो लॉन्ग टर्म अच्छे परिणाम देने वाला है। आपकी मेहनत, आपका जो सब्र है आपको बहुत अच्छा फल दे के जाएगी। आप बस लगे रहें और अपनी मेहनत से अपना जो कार्य है उसमें लगे रहें। इसके अलावा अगर हम देखेंगे थोड़ा खर्चे में आपको कंट्रोल करना पड़ेगा। खर्चे को कंट्रोल करके अदरवाइज़ आपका जो है बैलेंस काफ़ी बिगड़ सकता है। तो बाकी हम देखें दिसंबर आपके लिए अनुकूल प्रतिकूल के साथ, उतार चढ़ाव के साथ ठीक ठाक रहने वाला है आपके व्यापारी वर्ग के लिए। हो सके तो ज़्यादा इन्वेस्टमेंट या लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के बारे में आप ना सोचें, उसको थोड़ा टाल दें कुछ समय के लिए, जब तक ये ग्रहों की जो गोचर है स्थिति ठीक ना हो जाए। तो ये था आपका कार्य क्षेत्र और व्यापार के लिए। अब हम बात करेंगे आपके आर्थिक क्षेत्र के लिए। आर्थिक क्षेत्र के लिए अगर हम देखें तो एकादश में केतु जी महाराज विराजमान हैं। तो केतु थोड़ी समस्या आपको लेन देन में कर रहे हैं, क्योंकि जो आपका लाभ का क्षेत्र है वो एकादश भाव है, जहाँ पे केतु काफ़ी लंबे समय से विराजमान है और आगे भी लंबे समय तक रहेंगे। तो हो सकता है कि आपको जो लॉन्ग टर्म रिटर्न आप जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो ना मिल पाए। इसके अलावा आप कहीं जो और जगह इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं ये सोच के कि आपको लाभ होगा, तो उसको फ़िलहाल टाल दें। आर्थिक क्षेत्र वैसे मजबूत रहेगा, इसमें कोई संदेह नहीं है, लेकिन आपका उतना भी खर्चा होगा, उतनी ज़्यादा जैसे आपने एक्सपेक्टेशन करी, जैसे आपने उसकी संभावना सोची थी, आपने उस उम्मीद की थी, उससे उसके हिसाब से आपको जो रिटर्न है या आपको जो फ़ायदा है वो नहीं मिलने वाला है। तो उसके लिए आपको थोड़ा लंबा इंतज़ार करना पड़ेगा।
इसके अलावा अगर आप अपने जो दिनचर्या है उसको अगर आप बैलेंस करके चलेंगे, जो छोटे-मोटे खर्चे हैं, जो अनावश्यक खर्चे हैं उसको भी कंट्रोल करके चलेंगे तो आप आगे देखेंगे कि आपका जो बजट बैलेंस है वो सही रहेगा, आपको इतनी परेशानी नहीं होगी। क्योंकि अभी कुछ ग्रह गोचर में स्थिति थोड़ी सी नाजुक है, गंभीर बनी हुई है, इसलिए आपको ये सब कुछ करके चलना पड़ेगा। लेकिन जल्दी ही आपको अगले साल तक इससे भी छुटकारा मिल जाएगा, पर यह स्थिति थोड़ी लंबी चलने वाली है। बाकी अगर देखें तो दिसंबर आपके लिए ठीक ठाक रहने वाला है। लग्नेश आपको पूरा सपोर्ट करेंगे। कार्यक्षेत्र में मंगल भी शीघ्र ही वक्रता से बाहर निकलकर आपको उत्साह और जोश से भर देंगे, जिससे आप अपना कार्य अच्छे से कर पाएंगे। तो ये था आपका आर्थिक क्षेत्र के लिए। और अब हम बात करेंगे आपका शिक्षा क्षेत्र। तो शिक्षा क्षेत्र की अगर बात करें तो विद्यार्थियों को थोड़ी निराशा हो सकती है दिसंबर के महीने में, क्योंकि आपको अपनी पढ़ाई में थोड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है। पंचमेश का अष्टम में विराजमान होना इस बात का संकेत दे रहा है। हालांकि ये स्थिति थोड़ी सुधार तो होगी मध्य दिसंबर तक, जब सूर्य, बुध और शुक्र आपके पंचम स्थान में आएंगे तब थोड़ी उत्साह या थोड़ी तेज़ी ज़रूर देखेंगे अपनी विद्या में। लेकिन अगर हम ओवरऑल बात करें तो ये ठीक ठाक रहने वाला है। ज़रूरत है आपकी एकाग्रता की, आपके संयम की। अगर आप एकाग्रता और संयम से काम लेंगे तो जो छोटी मोटी असफलताएं अभी आप देख रहे हैं अभी तक, उससे आप जल्दी बाहर निकल आएंगे, ये निश्चित है। क्योंकि ग्रह गोचर में स्थिति परिवर्तित होती रहती है, तो उसको आप इतना गंभीरता से ना लें, अपनी पढ़ाई को गंभीरता से लें, उसके बारे में सकारात्मक सोचें तो आपको सफलता अवश्य मिलेगी। उसके अलावा जैसे मैंने आपको बताया कि मध्य दिसंबर में आपका जो सूर्य है और जो लग्नेश राशि परिवर्तन करके पंचमेश में आएंगे तो पूरा सपोर्ट आपको मिलेगा, आपको पढ़ाई में भी अच्छे से मन लगेगा और आपको इसकी सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेगा। <clears throat> तो अब हम बात करेंगे आपके प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन की। प्रेम संबंध के लिए आपका जो दिसंबर का महीना उतार चढ़ाव के साथ रहने वाला है, थोड़ी सी परेशानी आपको रहेगी। इसके अलावा जो बुध और शुक्र है शीघ्र ही मतलब कि शुरुआती जो सप्ताह में दिसंबर के राशि परिवर्तन करके पंचम स्थान में आएंगे तो आपको थोड़ी इसमें तेज़ी और थोड़ी मधुरता दिखेगी अपने रिश्तों में। तब तक आप अपने रिश्तों में अहम को बीच में ना लेकर आएँ, क्योंकि जल्दी ही आपके लग्नेश सूर्य मध्य दिसंबर तक पंचम स्थान में आएंगे तो हो सकता है आप अपने अहम के कारण अपने रिश्ते को ख़राब कर दें। तो अगर आप इसके बारे में विशेष ध्यान रखेंगे तो आपके रिश्ते में मधुरता बनी रहेगी। अपने अहम को अहम को बीच में ना लेकर आएँ और संयम से काम लें। इसके अलावा आप अपने रिश्ते को पूरा सहयोग दें, पूरा टाइम दें, उसको समझने की कोशिश करें। अगर आप अपने रिश्ते के प्रति गंभीर हैं तो ये छोटी सी समस्या आप जल्दी ही बाहर निकल आएंगे और फिर आप देखेंगे कि आपका रिश्ता फिर से ही वैसे मधुर हो गया जैसे पहले था। तो ये छोटे मोटे उतार चढ़ाव को आप नज़रअंदाज करेंगे तो आप देखेंगे आपके लिए दिसंबर बहुत ही अच्छा रहने वाला है, वरना आप अपने अहम के कारण अपने रिश्ते को ख़राब कर देंगे। इसके अलावा अगर हम देखेंगे तो अगर आप थोड़ी सी समझदारी दिखाएंगे तो आप अपने रिश्तों को मजबूती से आगे तक ले जाएंगे, क्योंकि पंचमेश का अष्टम में होना एक कई बार इस तरह की घटनाएं होती है जैसे ब्रेकअप जिसे कहते हैं, ये रिश्ता असमय टूट जाना, तो इसका भी खतरा बना रहता है, तो उसके बारे में आपको विशेष सोचना पड़ेगा। इसके लिए आपको सकारात्मक होने की ज़रूरत है। गलत फहमियों को अपने रिश्तों में ना आने दें और हो सके तो बातचीत से अपनी समस्या को हल करें। और अब हम बात करेंगे विवाहित दंपतियों के लिए कि दिसंबर का जो महीना उनके लिए कैसे रहने वाला है। तो अब हम बात करेंगे विवाहित दंपतियों के लिए दिसंबर का महीना कैसे रहने वाला है। ये कुछ खास तो नहीं है, क्योंकि जैसे पहला था वैसे ये भी रहने वाला है, क्योंकि शनि अभी भी जो सप्तमेश है छठे भाव में विराजमान है और काफ़ी टाइम तक से यहीं पे बैठे हैं और अगले जो साल है जनवरी में तब वो राशि परिवर्तन करके सप्तम भाव में आएंगे। तब तक ये स्थिति यथास्थिति बनी रहेगी। थोड़ी नीरसता चल रही आ रही है आपके रिश्ते में, थोड़ा आपको अलगाव सा महसूस हो रहा है, थोड़ा आपके रिश्ते में वैराग्य सा आ गया है, ये शनि की वजह से है। लेकिन आप ये भी देख रहे हैं कि शनि आपके रिश्तों को अच्छे से परिपक्व यानी मैच्योर भी कर रहा है। आपके अंदर समझदारी भी बढ़ रही है, लेकिन आपकी छोटी सी लापरवाही आपके रिश्तों को ख़राब भी कर सकती है। उसका मुख्य कारण दशम स्थान में बैठे मंगल वक्री होके आपके लगन को देख रहे हैं। आप अपने फ्रस्ट्रेशन या तनाव में या गुस्से में आके आप अपना जो गुस्सा है अपने रिश्ते में निकाल रहे हैं, उसको ख़राब कर रहे हैं। तो ये आपके हाथ में है कि आप अपने तनाव को कम करने के लिए योगा मेडिटेशन का सहारा ले सकते हैं। आप अपने जो सहयोगी, अपने जो पार्टनर है उनसे अच्छे से बात कर सकते हैं, अपनी जो गलत फहमी है उसको दूर कर सकते हैं, बजाय इसके कि अपनी फ्रस्ट्रेशन को आप उसको बढ़ावा दें, जिसकी वजह से आपका जो छोटी सी समस्या है काफ़ी गंभीर रूप ले सकती है। क्योंकि अभी ये जो समय है थोड़ा नाजुक है, तो आपको काफ़ी ध्यान रखना पड़ेगा, काफ़ी आपको सतर्क होकर चलना पड़ेगा। शीघ्र ही आप इससे बाहर निकल आएंगे, ये ज़्यादा लंबे समय तक नहीं रहने वाली है। लेकिन आपको सकारात्मक होने की ज़रूरत है, अपने गुस्से को कंट्रोल करने की ज़रूरत है, अगर आप चाहते हैं कि आपका रिश्ता बना रहे, बरकरार रहे। तो ये था विवाहित दंपतियों के लिए दिसंबर का फलादेश। तो अब हम बात कर लेते हैं उपाय की। तो उपाय में आप क्या कर सकते हैं, आप सूर्य को बल दे सकते हैं। उसके लिए आप सूर्य को सुबह आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ कर सकते हैं। ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, ये आपकी सेहत के लिए भी अच्छा रहेगा, आपके सोशल स्टेटस के लिए और आपके कार्य क्षेत्र यानी जॉब के लिए भी बहुत अच्छा उपाय है। इसके अलावा आप बृहस्पतिवार को केले के जड़ में पूजन कर सकते हैं, जल चढ़ाकर या दीपक जलाकर आप पूजन कर सकते हैं, इससे भी आपको विशेष लाभ मिलेगा। तो ये था उपाय और फलादेश दिसंबर के लिए सिंह राशि के जातकों के लिए। दर्शकों, अगर आपका कोई सुझाव है या प्रश्न है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें। इसके अलावा आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और हाँ, यदि आप अपना कुंडली का विश्लेषण हमसे कराना चाहते हैं तो आप नीचे दिए गए WhatsApp नंबर पर हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हरे कृष्णा।